lok sabha chunav में आखिरी पड़ाव में पश्चिम बंगाल की लड़ाई बेहद दिलचस्प हो गई है। यहाँ खड़ा हुआ विवाद थमने के बजाय लगातार बढ़ता जा रहा है। एक तरफ सूबे की सीएम वार करती हैं तो दूसरी तरफ से खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उस पर पलटवार करते हैं। प्रदेश में आज प्रचार के अंतिम दिन दोनों नेताओं के बीच जमकर बयानबाजी हुई। ममता ने तो पीएम को जेल भिजवाने की बात तक कह डाली। पश्चिम बंगाल में जारी बवाल के बीच जैसे ही चुनाव आयोग ने प्रचार पर एक दिन पहले ही रोक लगाने का फैसला किया, सूबे की सीएम mamta banerjee बौखला गईं। इस फैसले के लिए पहले तो ममता ने चुनाव आयोग को आड़े हाथों लिया। ममता के इन वारों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इस कदर घायल किया कि पश्चिम बंगाल में तो दीदी पर बरसे ही, उससे पहले मऊ की रैली में भी mamta banerjee पर भड़ास निकाली और समाज सुधारक ईश्वर चंद्र विद्यासागर के सहारे बंगाल के लोगों को साधते हुए वादा किया कि पार्टी उसी जगह नई मूर्ति लगवाएगी।
परसों कोलकाता में भाई अमित शाह के रोड शो के दौरान टीएमसी के गुंडों ने ईश्वर चंद्र विद्यासागर की मूर्ति को तोड़ दिया। ऐसा करने वालों को कठोर से कठोर सजा दी जानी चाहिए। वहीं मैं ये भी कहना चाहूंगा कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी के विजन के लिए समर्पित हमारी सरकार उसी जगह पर पंच धातु की एक भव्य मूर्ति की स्थापना करेगी।
pm modi सोच रहे थे कि उनका ये दाव उन्हें जीत की दहलीज तक ले जाएगा, मगर उससे पहले ही ममता दीदी ने पीएम पर ऐसे ऐसे बाण छोड़े जिससे बीजेपी मुश्किल में आ जाए। चुनाव आयोग की सख्ती के बाद अपनी रणनीति में बदलाव करते हुए ममता ने पश्चिम बंगाल में दम दिखाते हुए पहले तो रोड शो निकाला और फिर रैली को संबोधित करते हुए मोदी सरकार के दाव पर पानी फेर दिया। ममता ने कहा कि वो कहते हैं कि वो विद्यासागर की मूर्ति बनवाएंगे, लेकिन क्या वो 200 साल पुरानी विरासत लौटा सकते हैं? उन्होंने कहा कि हमारे पास सबूत है कि मूर्ति आपने तोड़ी है, आपको शर्म आनी चाहिए। इस दौरान ममता ने उन्हें चुनौती देते हुए कहा कि आरोप साबित करो वरना हम आपको जेल तक ले जाएंगे। तो ममता और pm modi की लड़ाई में अब जेल भेजने के खेल पर लड़ाई शुरू हो गई है। अब ये लड़ाई कहां तक जाती है, ये देखना दिलचस्प होगा। DB Live की रिपोर्ट।